दोस्तों, यह है Kauai Island, हवाई का एक ऐसा Island जहां पर दुनिया की रियलिस्ट शिवलिंग मौजूद है, यानी कि ऐसे शिवलिंग जो इंसानों के द्वारा नहीं बल्कि लाखों करोड़ों सालों के टाइम पीरियड में खुद प्रकृति द्वारा तैयार की गई है, जो बनी है दुनिया के सबसे कठोर पत्थरों में से क्वार्ट्ज क्रिस्टलों से, जो साथ में ही पृथ्वी के कॉन्टिनेंटल क्रस्ट में मिलने वाला सेकेंड मोस्ट एबंडेंट मिनरल है। इस Island पर कैलाश परंपरा के नंदीनाथ संप्रदाय के एक डजन से भी ज़्यादा हिंदू मोंक्स रहते हैं, जो दुनिया के अलग अलग देशों से आए हुए हैं। और यहाँ पर ये ऋषि अपने गुरुदेव के आदेश के अनुसार भारत में मौजूद सबसे पवित्र शिवलिंग में से एक क्वार्ट्ज क्रिस्टल से बनी इस शिवलिंग की सुरक्षा और पूजा करते हैं और अपना पूरा जीवन इस Island पर भोलेनाथ की भक्ति में समर्पण कर देते हैं। दोस्तों, इस Island पर भगवान शिव का एक भव्य मंदिर बनाया गया है, जिसमें यह करोड़ों साल पुरानी शिवलिंग कुछ ही सालों के अंदर स्थापित की जाएगी। परंतु दोस्तों, यहाँ पर ये सोचने वाली बात है कि दिल्ली से लगभग 11,718 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद इस Island पर हिंदू मोंक्स के द्वारा इन 50 मिलियन साल पुरानी क्वार्ट्ज क्रिस्टल से बनी शिवलिंग क्यों स्थापित की जा रही है, यानी कि ऐसी कौन सी वजह थी कि इस सुनसान Island पर मौजूद इन मोंक्स को हिंदू धर्म अपनाकर इस शिवलिंग को यहाँ स्थापित करना पड़ा। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है 15 फरवरी 1975 को, जब यहाँ पर रहने वाले भगवान शिव की भक्ति में लीन एक हिंदू मोंक्स ने भगवान शिव को चलते हुए इस Island पर देखा। ये महान योगी कई सालों से इस Island पर सच्चे दिल से भक्ति कर रहे थे, जिसके कारण इन्हें कई बार भगवान शिव की मौजूदगी महसूस हुई थी, जिस कारण इस महान योगी ने शिव आगम के अनुसार इस Island पर शिव मंदिर बनाने का निर्णय लिया, जो प्राचीन हिंदू मंदिर की तरह डिजाइन किया गया हो और पूरी तरह से हाथों से बनाया गया हो, यानी कि इन्होंने प्राचीन शैली से ही शिव मंदिर बनाने का निर्णय लिया था। दोस्तों, इस महान योगी का नाम था शिवाय सुपर मुनिया स्वामी, जो बचपन से ही स्वामी विवेकानंद के विचारों से काफ़ी ज़्यादा प्रेरित थे, जिसके कारण इन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया था। वैसे तो इनके जन्म का नाम रॉबर्ट हंसेन था, जो कैलिफोर्निया में जन्मे थे, परंतु इन्होंने भगवान शिव और स्वामी विवेकानंद से प्रेरित होकर सनातन को अपना लिया था। इसके बाद ये राजयोग, कर्मयोग, भक्ति योग की स्टडी करते करते कैलाश परंपरा की नंदीनाथ संप्रदाय के 162वें हेड बने। और आपको पता ही होगा कि हिंदू योगियों की नाथ संप्रदाय भगवान शिव की भक्ति में तन मन से लीन रहती है। और इसके बाद इन्होंने सन 1980 की शुरुआत में अपने सपने में क्वार्ट्ज क्रिस्टल से बनी इस शिवलिंग को देखा। और दोस्तों, हैरानी की बात तो यह है कि ये शिवलिंग सन 1987 में भारत में इनको मिल भी गई। इसके बाद इस शिवलिंग को Kauai Island पर ले जाया गया। जब इस शिवलिंग की कार्बन डेटिंग की गई तब पता चला कि ये शिवलिंग लगभग 50 मिलियन साल पुरानी है। ऐसी शिवलिंग सबसे पावरफुल होती है, इसलिए इस पवित्र शिवलिंग को Kauai के इरेवन शिव मंदिर में ले जाया गया था।
इस Island पर मौजूदा इस शिव मंदिर को वास्तुशास्त्र के अनुसार बनाया गया है, जिसका डिज़ाइन 1980 में एक आर्किटेक्चर we Ganpati स्थपति के द्वारा किया गया था। ये भारत में वास्तुशास्त्र के अनुसार मंदिरों का डिज़ाइन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। Kauai Island पर मौजूद ये शिव मंदिर पूरी तरह से वैदिक नॉलेज और हाथों से तैयार किया गया है, इसलिए इसमें लगने वाले क्वाइट ग्रेनाइट के ब्लॉक्स को हाथों से डिजाइन करना 1999 में शुरू किया गया। इस काम में साउथ इंडिया के ऐसे शिल्पकारों को लिया गया था जो ग्रेनाइट के पत्थरों को अच्छी तरह डिजाइन कर सके। इसके बाद इन सभी हैंडकार ग्रेनाइट के ब्लॉक को बेंगलोर से लगभग 12,000 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद Kauai Island पर ट्रांसपोर्ट करना 2001 में शुरू किया गया, जिसमें समुद्री जहाज़ों का सहारा लिया गया और लगभग 3.2 मिलियन पाउंड के हैंडकार ग्रेनाइट पत्थरों को कुछ ही सालों में ट्रांसपोर्ट कर लिया गया और इसके बाद उन पत्थरों को यहाँ असेंबल करके शिव मंदिर का आकार दिया गया, जो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम था। अभी तक इस मंदिर का काम पूरा नहीं हुआ है, क्योंकि मंदिर में लगने वाला हर एक पत्थर हाथों से डिजाइन किया जा रहा है। पर जब मंदिर का निर्माण कुछ ही सालों में पूरा हो जाएगा, तब इसमें क्वार्ट्ज क्रिस्टल से बनी इस शिवलिंग को स्थापित किया जाएगा। तब तक इस शिवलिंग Kauai Island पर मौजूद हिंदू मंदिर में स्थापित रहेगी। तो दोस्तों, ये थी कहानी इस Island पर रहने वाले हिंदू ऋषियों की, जो सालों से शिवलिंग की रक्षा कर रहे हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।